तो गाइज आज हमारे पास आया हुआ है Ycom की तरफ से आने वाला Game X wireless neckband. अब ये गेमिंग नेकबैंड है और इसमें ना काफी सारे कमाल के फीचर्स एक बजट के ऊपर दे दिए गए हैं। लाइक आईपी रेटिंग देखने को मिलती है, काफी तगड़ी बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, Type-C charging, inbuilt mic के साथ में आता है। तो ये सारी ही चीजें डिटेल इस वीडियो के अंदर टेस्ट करके आपको बताने वाले हैं कि क्या कुछ देखने को मिलता है इस नेकबैंड के अंदर और क्या खास है, आपको इस बजट प्राइस के ऊपर इसे लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। ऑनेस्ट वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेना एंड वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फटाफट से एक नजर बॉक्स पैकेजिंग पर डाले तो ऊपर Ycom की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, GameX लिखा हुआ है, साथ ही नीचे लिखा हुआ है 42 आवर्स प्लेबैक टाइम और यहाँ पर आपको Game Mode लिखा हुआ मिलता है। साइड में भी आपको कुछ हाईलाइटिंग फीचर मेंशन किए गए हैं। चलिए फटाफट से हम बॉक्स को ओपन करते हैं और बात करते हैं इस नेकबैंड के बारे में। तो भाई बॉक्स को जैसे ही मैंने ओपन करा है सबसे पहले ऊपर आपको एक thank you card देखने को मिलता है जहां पर अपनी सुनो लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको इसे साइड रखते हुए जैसे दूसरे कार्ड की बात करोगे वारंटी कार्ड देखने को मिलता है। एंड थर्ड जो काफी सारे प्रोडक्ट का यहाँ पर आपको शोकेस देखने को मिलता है, like speaker, earbuds, power bank and watches भी देखने को मिलते हैं, तो इनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। हालांकि हम बात करें अपने नेकबैंड के बारे में तो भाई नेकबैंड को हमने निकाल लिया है। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे इसके बिल्ड लुक और डिजाइन को लेकर। भाई जिस प्राइस के ऊपर ये आ रहा है उसके अकॉर्डिंग इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है या फिर इसकी जो लुक है ना वो मैं बोलूंगा डिसेंट है। यहाँ पर अगर आप नेकबैंड को किसी भी तरीके से मोड़ मरोड़ देते हो, फोल्ड कर देते हो, फिर छोड़ते हो, आपको बिल्कुल उसी पोजीशन में नेकबैंड देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी चीज है। वायर का लेंथ भी आपको अच्छा देखने को मिलता है और ये एडजस्टेबल वायर है, मतलब इन्हें आप अंदर डाल के ऐसे लॉक कर सकते हो, जितनी आपको जरूरत है उतनी ही वायर आपको बाहर रखना है, तो ये काफी अच्छी चीज हो जाती है। वहीं नेकबैंड के लेफ्ट साइड में आपको Ycom की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, तो राइट साइड में आपको प्लेन मिलता है और अंदर के साइड आपको सारे ही बटन कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। अब अगर सबसे पहले हम बात कर ले बटन कंट्रोल्स के बारे में तो ऊपर आपको एक गेमिंग मोड देखने को मिलता है जिससे आप डायरेक्टली Game Mode पे स्विच हो सकते हो, क्योंकि ये जो नेकबैंड है स्पेशली गेमिंग को ध्यान में रखकर बनाया गया है, तो यहाँ पर लेटेंसी कैसी मिलती है वो भी हम आगे देखने वाले हैं। खैर अगर बात करें यहाँ पर नीचे बटन की ना तो प्लस माइनस का बटन देखने को मिलता है, जिसको अगर आप सिंगल प्रेस करते हो ना म्यूजिक प्ले करते टाइम तो आपको जो म्यूजिक है वो नेक्स्ट और फॉरवर्ड होने वाला है। वहीं पर अगर आप इसे लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करके रखते हो ना तो आपका वॉल्यूम घटने और बढ़ने वाला है। वहीं नीचे लास्ट आपको एक पावर बटन देखने को मिलती है जिससे आप इस नेकबैंड को ऑन या ऑफ कर सकते हो। इसी के साथ में इसे अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रखते हो ना तो आपके फोन में गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाता है, आईफोन है तो भाई वहां पर सीरी ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर मैं बोलना चाहूंगा कंट्रोल्स काफी अच्छे थे, एक्यूरेट थे, बटन्स बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। खैर हम जैसे ही नेकबैंड को ऑन करते हैं और भाई नेकबैंड को सबसे पहले हम लगा के देखते हैं ना, तो यहाँ पर लगाने के बाद भी ऐसा कुछ नहीं लग रहा है कि कहीं पर भी चुभ रहा है या फिर कोई दिक्कत है। कान में लगाने के बाद भी मैं बोलूंगा जो एक्सपीरियंस है ना वो डिसेंट है, ऐसा नहीं है कि कान से निकल जाता है। खैर अब इस नेकबैंड को हमने पावर ऑन कर लिया तो इसे कनेक्ट करा लेते हैं अपने फोन से और भाई यहाँ पर आपको देखने को मिलता है Bluetooth 5.3 की connectivity, जहां पर भाई आपको connectivity में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मैंने इसे जैसे ही कनेक्ट कराया फर्स्ट टाइम तो बहुत ही आराम से कनेक्ट हो गया था, थोड़ा सा टाइम लेता है 3 से 4 सेकंड। और यहाँ पर जो connectivity रहती है उसमें कोई भी इशू नहीं रहता है कि डिस्कनेक्ट हो रहा है या फिर कोई दिक्कत आ रही है। और यही नहीं, इस बजट प्राइस के ऊपर आपको इस नेकबैंड के साथ में I P x five की रेटिंग देखने को मिलती है, तो थोड़ा बहुत पसीना वगैरह लगता है, पानी के छिट्टे वगैरह पड़ते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
बैटरी कैपेसिटी की बात कर ले तो भाई इसमें ना 200 हंड्रेड की बैटरी Ycom ने लगाई है और भाई ब्रांड क्लेम कर रहा है कि 42 आवर्स की बैटरी लाइफ देखने को मिलती है। बट अगर आप ब्रांड को थोड़ा सा माइनस भी कर लो ना तो कहीं ना कहीं 30 से 35 घंटे की बैटरी बैकअप तो आराम से ये डेफिनेटली दे देने वाला है। वहीं इसके फुल चार्जिंग की बात करें तो एक घंटे के अंदर अंदर ये फुल चार्ज हो जाता है। फाइनली हम बात करते हैं इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई जो भी प्राइस के ऊपर ये आ रहा है ना, इसकी साउंड क्वालिटी कैसी मिली है। तो भाई जैसे मैंने इसे कनेक्ट करा के सॉन्ग को सुनना स्टार्ट करा था ना, सबसे पहले मैं ये चीज़ नोटिस करी कि फुल वॉल्यूम पे तो आपका ये कान फाड़ देने वाला है, मतलब साउंड काफ़ी लाउड ये निकाल कर दे रहा है। सेवेंटी सिक्सटी परसेंट पे आपको ये बहुत इनफ साउंड दे देगा जिसमें आपका काम हो जाने वाला है। उसके बाद में जो आपको वोकल्स देखने को मिलते हैं वो क्लियर रहते हैं। प्राइस पॉइंट के हिसाब से बेस ट्रेबल्स ये सब आपको मेंटेन सा देखने को मिलता है, बैलेंस सा मिलता है। हाँ, आपको बजट के हिसाब से साउंड काफी अच्छा देखने को मिलता है, ऐसा नहीं है कहीं पर भी डिसअपॉइंट करेगा। बट हाँ याद रखना क्योंकि एक बजट नेक बैंड है तो आप बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बट डेफिनेटली डिसेंट साउंड और डिसेंट साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिलती है विद डिसेंट बेस। बात करें हम कॉल क्वालिटी को लेकर तो भाई इसमें माइक भी देखने को मिलता है इनबिल्ट, और जैसे मैंने इसे कॉल लगाया ना आपको साउंड क्वालिटी तो सुना नहीं वाला हूँ डायरेक्टली कैसी मिलती है,
हाँ आशु भाई आ- अब आपको उधर वॉइस कैसी जा रही है?
हाँ, आवाज तो सही आ रही है आपकी।
चलिए Ycom के गेमिंग एक्स नेक बैंड से मैं बात कर रहा था तो वही मैंने रिव्यू के लिए कॉल किया आपको।
Okay okay.
अच्छा।
तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होती है अगर आप लंबे टाइम तक कॉलिंग करते हो। अब हम बात करते हैं इस नेकबैंड के गेमिंग मोड के बारे में, जो कि एक डेडिकेटेड गेमिंग बटन दिया गया और स्पेशली इसका नाम भी गेम एक्स रखा गया है। That means कि गेमिंग के ही ध्यान में रखकर इसे बनाया गया। तो जब मैंने इसमें पबजी जैसे गेम को प्ले करा और वहां पर जो फुटस्टेप्स के साउंड थे या फिर फायरिंग की साउंड थी, वो मैं बोलूंगा उसमें लेटेंसी थोड़ी सी कम जरूर मिलती है गेमिंग मोड के अंदर। और स्पेशली जो गेमिंग मोड दिया गया मतलब थोड़ा बहुत वर्क भी करता है, ऐसा नहीं है कि बस दे दिया गया है। तो अगर आप इसे लगाकर गेम भी प्ले करते हो ना फ्री फायर और पबजी जैसे, तो आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस मिलेगा। बट हाँ ऐसा है कि थोड़ा सा लेटेंसी तो मिलेगा ही जितने भी वायरलेस ईयरफोन्स ईयरबड्स हैं, तो यहाँ पर भी वो चीज़ मिलती है। बहुत परफेक्ट नहीं है बट डिसेंट वर्क करता है इसका गेमिंग मोड। लेकिन भाई फाइनली अब हम बात करते हैं इसके वर्डिक्ट के बारे में, तो मैं इसे लगभग 48 घंटे से भी ज़्यादा टाइम हो चुका है यूज़ करा है लगातार, जिसमें मुझे ये फील हुआ ना कि जिस प्राइस के ऊपर ये मिल रहा है, मतलब 800 के नीचे नीचे ये मिल जाएगा आपको फ्लिपकार्ट के ऊपर, तो उसके हिसाब से इसमें जो भी चीज़ें दी गई है ना वो परफेक्ट है। मतलब आपको decent sound, decent quality, decent build और डिसेंट बैटरी बैकअप मिलती है। ऐसा नहीं है एक्सीलेंट, बट ओवरऑल आपको इस प्राइस के ऊपर एक नेकबैंड चाहिए, इसे आप देख सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में। बाकी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर इधर पहली बार आओ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं एक और कमाल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिए।